माधानता विधायक ने स्वास्त केंद्र पर मरीजों की सुविधाओं के लिए उपकरण उपलब्द करवाए है विधायक ने स्वास्त केंद्र में पलंग कुर्सी टेबल सहित अन्य सामगरी उपलब्द कराई है लेकिन सुविधा नहीं होने के कारण इधर उधर भटकते रहते हैं इसको लेकर माधानता विधायक नाराइन पटेल की पहल और पत्र लिखने के बाद NSDC के GM एके सिंग द्वारा CSR योजना के माध्यम से अलमारी, कूलर, टेबिल, बैड, सहित, मरीजों की स्विधाओं के लिए अनिसामगरी भी उपलब्ज करा दी है इस अफसर पर इंद्रा सागर बान परियोजना के प्रबंदक एकी सिंग और माधानता विधायक नाराइन पटेल उपस्तित रहकर स्वास्त केंद्र के प्रभारी को संपून समगरी सोंपी नर्वदा सागर परियोजना NSDC द्वारा संचालित की जा रही है समूची परियोजना में हमारी NSDC का फुद बड़ा सयोग है और आज हम जहां खड़े हैं नर्वदा नगर में NSDC से हमने आगरे किया था मैंने कुद ने भी पत्र दिया था हमारे इस्थानी समस जन प्रंद दिये हमारे इस्थानी निवास्यों की इसी मांग रही है कि यहाँ पे NSDC के CSR मत से स्वास्त विभाग, सिक्षा विभाग, अन्य योजनाओं के तहत यहाँ धन खर्च कर सुईदा मोया उपलब कराई जाए उसको हमारे NSDC प्रमुक सिंग साब NSDC प्रमुक संग साब दोरा है उनकी पूरी टीम के दोरा से नाना प्रकार की हमारे उपस्वास केंद्र हो या सिक्षा का केंद्र हो दोनों जगे आपने जो कमिया थी उसको पूरी की और मेरा ऐसा मानना है जादस जादस CSR का फंड हमारे इस नर्गदा नगर में हमारे अपने शेत्र में लगे जो है हम लोग यहां पर स्कूल के लिए और यह उपस्वास केंद्र के लिए जो भी समान था मेरे हिसाथ से हमने लगभग इनकी जो रिक्वार्मेंट है लगभग पूरी कर दी है और इस पर राज मानिये विदायक भी यहां पर उनकारेशर से मोहित साहू के रिपॉर्ट